Nilanjan News में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने सत्ता में साझेदार SHIVSENA को चेताया है कि अब उनका दोहरा रूप छिप नहीं पाएगा और पार्टी प्रमुख उद्धव ठाकरे को तय कर लेना चाहिए कि वो BJP के साथ गठबंधन जारी रखना चाहते हैं या नहीं। देवेंद्र फडणवीस ने एक समारोह के दौरान कहा, SHIVSENA हमारे हर फैसले का विरोध करती है। वो अपने सुझाव दे सकते हैं, लेकिन एक ही साथ सत्तारूढ़ दल और विपक्षी की भूमिका नहीं निभा सकते। दरअसल SHIVSENA नेता संजय राउत ने टीवी पर जारी एक बहस के दौरान BJP का उपहास करते हुए कहा था कि मोदी लहर अब फीकी पड़ गई है। संजय राउत ने यह भी कहा था कि कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी अब देश का नेतृत्व करने के योग्य हो गए हैं। उन्होंने कहा था, लोग अब सुनना चाहते हैं कि वो यानी राहुल गांधी क्या कह रहे हैं। उन्हें पप्पू कहकर पुकारा जाना गलत है। देश में सबसे बड़ी राजनीतिक ताकत जनता है, वोटर हैं, वो किसी को भी पप्पू बना सकते हैं। गुजरात में दिसंबर में होने जा रहे चुनाव के बारे में चर्चा करते हुए संजय राउत ने कहा था कि BJP के सामने लगातार पांचवी बार गुजरात में जीत हासिल करना चुनौती साबित होगा, क्योंकि जनता नई टैक्स व्यवस्था यानी जीएसटी से नाराज है। उन्होंने कहा था, जिस तरह जीएसटी लागू होने के बाद लोग गुजरात की सड़कों पर जुलूस निकाल रहे हैं, उससे लगता है कि BJP के सामने चुनौती है। 2014 में आम चुनाव के समय मोदी लहर थी, लेकिन अब वो फीकी पड़ चुकी है।